असलाम अलेकुम वार्ज, वेलकम बैक, आज की वीडियो को हमारा टॉपिक है, एड टो एंड कैज पॉइंट आफसाट एलिवेशन टू ग्रेडशीट, अगर आपको ये रेकॉइड हूँ, कि आपने ग्रेडशीट में भी ये जो टो के पॉइंट हैं, या कैज पॉइंट है इनको आपने ग्रेडशीट में भी, ग्रेडशीट स्टेशन के साथ एड करना है, तो आप कैसे कर सकते हैं, इस वीडियो में हम यही देखेंगे, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रेक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पे नए हैं, तो आप सब्सक्राइब इससे आपको न्यू आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन जो है, वो मिल सकेंगे, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर यह जो हमारी, यह चोफ पॉइंट बन रहा है, यहाँ पर मैंने इसको प्लेश किया हुआ है, आप लोग देख सकते हैं, इसमें डि को आपने execute करना है execute जब आप करेंगे तो इसमें जो अभी आपके corridor point रहा हुए में उन सब के station offset इस list में आ जाएंगी तो जो ऐसे भी हैं आपने इनको ऐसे ही create report कर लेना है और save कर लेना है ठीक है तो मैंने already इसको किया है last video में मैंने करके दिखाया था यह तो यहां पर वह report है हमारे पास ठीक है यहां पर आपने filter लगाना है और यहां से आपने इसको filter को expand करना है जो मतलूबा point है आपने उनको यहां से select कर लेना है तो one by one करेंगे तो आपके लिए करने में असानी होगी जैसे मैंने यह left side में right side का already जो है वो इसमें है grade sheet में और इसको भी मैंने किया है मैं दिखाता हम आप लोगों को यह हमारी grade sheet है इसमें आप देख सकते हैं यहां पर toe और catch point जो है इसके variable जो offset है वो यहां पर है और यहां पर elevation है तो इसी को हम करेंगे left side के लिए तो यहां पर आप लोग देख सकते हैं यहां पर आपने इसको filter करना है left side वाले को यहां से आपने इसको select करना है, shift control, down arrow just thoughts करना है यहां से आपने इसको copy करके control, down arrow करना है तो new file में आप आ जाएंगे यहां पर आपने paste value कर देना है तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि इसके साथ सारी information आ गई है जो चीज हमें चाहिए हमें सिर्फ जो है वो offset और elevation चाहिए तो यहाँ पे आपने control A करके control F करना है यहाँ पे आपने M enter करना है replace पे click करके replace आल कर देना है ओके close तो यहाँ पे हमारे पास यह offset की value आगी है control shift down arrow की से आपने इसको select करना है यहाँ से copy करना है copy करके आपने यहाँ पे grade sheet वाली sheet में आ जाना है और यहाँ पे आप लाके paste कर देना है ठीक है तो यह हमारी offset की value थी ओके यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे यह offset की value आ गई है और अभी हमारे पास जो है elevation की value है control shift down arrow की copy और grade sheet में लाके यहाँ पे आपने यह जो first station है इसके साथ आपने इसको paste value कर देना है तो यहाँ पे आपने control shift arrow की press करना है तो यहाँ पे आपने verify कर लेना है कि यह station इसके साथ match कर रहा है कर नहीं कर रहा है तो यहाँ तक आप लोग देख सकते हैं इसमें यह बड़े अच्छे से match कर रहे हैं तो आज की वीडियो में इतना ही thanks for watching अल्लाफिस